जय श्री राम। मेरे कर्क राशि के प्यारे जातक जातिका, तो अक्टूबर 2024 आपको आपकी यात्रा से प्रारंभ होने वाला है, यह ध्यान रखिएगा। आपका जो समय शुरू होगा वो दो दिन करीब करीब अक्टूबर के स्टार्टिंग में आप यात्रा करने वाले ही हैं, इसको ध्यान रखिएगा, या आप नोट कर लीजिएगा। यात्राओं से प्रारंभ होते हुए, प्रॉपर्टी के बारे में चिंता करते हुए, बच्चे और एजुकेशन के बारे में आगे जाएगा और फिर उसके बाद थोड़ा स्वास्थ्य ढीला रहेगा। तो ये दो दो दिन करके आपके लिए, यानी दो दिन पहले यात्रा के होंगे, फिर दो दिन प्रॉपर्टी इत्यादि को लेकर के होंगे, घर पहुंचने को लेकर होंगे, फिर दो दिन संतान, प्रेम संबंध, एजुकेशन के बारे में चिंता रहेगी, फिर उसके बाद हेल्थ में थोड़ा डिस्टर्बेंस आएगा। ये सब रहने वाला है, इस पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे, आपको बताएंगे आखिर क्या होगा। लेकिन आपको बताना चाहता हूं, यदि आप राम कथा कराना चाहते हैं, कराना चाहती हैं, भागवत कराना, भागवत कथा कराना चाहते हैं, कराना चाहती हैं, या शिवपुराण कराना चाहते हैं, और आप चाहते हैं कि वो संगीतमय हो, आनंददायक हो और उससे दोष दूर हो, और वो acharya raj mishra के द्वारा, तो आप प्लीज मुझे कॉल कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। रात को 9 बजे, दोपहर को 12 बजे मैं लाइव आता हूं, तो आप उसमें भी मेरे साथ जुड़ सकते हैं और बातचीत कर सकते हैं। सबसे पहली बात कर लेते हैं हेल्थ को लेकर के कि हेल्थ आखिर आपके लिए किस प्रकार रहेगा अक्टूबर महीने में। चंद्रमा जो कि आपकी राशि के स्वामी हैं, स्टार्टिंग में थर्ड हाउस में गोचर करेंगे और बुद्धि के स्वामी बुध के साथ भी गोचर करेंगे। It means कि मंथ का जो स्टार्टिंग टाइम है उसमें आपका स्वास्थ्य बेहतरीन रहेगा, बुद्धि तीव्र गति से काम करेगी और आपकी यात्राएं काफी सारी होने वाली हैं। तो मंथ के स्टार्टिंग में हेल्थ निश्चित रूप से बेहतर रहेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन फिर एक चीज और होने वाली है, और वो है कि मंगल जो है वो 20 तारीख को आपकी राशि में गोचर करने आ जाएंगे। 20 तक तो आपके ट्वेल्थ हाउस में रहेंगे, 20 तारीख को आपकी राशि में गोचर करने आ जाएंगे। यहां से क्रोध में वृद्धि होना, बीपी इत्यादि की प्रॉब्लम को उत्पन्न करना या फिर चोट इत्यादि लगवाने का काम करेंगे। तो 20 तारीख तक हेल्थ आपका परफेक्ट दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही है। लेकिन 20 के बाद मंगल के आने से हेल्थ में प्रॉब्लम के योग हैं, और वो प्रॉब्लम भी किस प्रकार की है, वो प्रॉब्लम बीपी हाई को लेकर के है, क्रोध को लेकर के है, वाहन सावधानी से चलाइए, चोट को लेकर के है। अच्छा, क्या करना चाहिए इसके लिए ताकि ऐसी प्रॉब्लम ना हो हमें? करना यह चाहिए आपको कि लाल कपड़े 20 तारीख के बाद बिल्कुल नहीं पहनिए।
20 के बाद जो भी मंगलवार इत्यादि पड़ता है, एक तो गायत्री जप रोज शुरू कर दीजिए 20 तारीख के बाद, और मंगलवार को लाल मसूर इत्यादि की दान, लाल मसूर इत्यादि का दान करना शुरू कर दीजिए एवरी मंथ ट्यूसडे। तो उससे मंगल का नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा और आपका स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। ये हो गई भाई स्वास्थ्य की बात। अब चलिए बात कर लेते हैं आर्थिक परिस्थिति को लेकर के, फाइनेंशियल पोजीशन को लेकर के कंडीशन क्या रहेगी। देखिए 16 तारीख को जब तक सूर्य कन्या राशि के अंतर्गत बुध के साथ गोचर करेंगे तब तक आपकी वाणी का इंपैक्ट बहुत शानदार रहेगा, पैसा आपके पास आएगा, इंटरव्यू इत्यादि में भी अच्छी सफलता मिलेगी, परिवार वाले भी आपकी बात मानेंगे। लेकिन जैसे ही सूर्य तुला राशिगत प्रवेश करेंगे, और यह समय आपका रहेगा 17 तारीख, 17 अक्टूबर 2024 को सूर्य जब नीचस्थ होंगे तो यहां पर प्रॉपर्टी इत्यादि में पैसा लगाने पर वहां पैसा फंसने का योग स्पष्ट रूप से दिख रहा है। इस समय पर प्रॉपर्टी इत्यादि बेचने का जो कार्य है वो बेहतर होगा, प्रॉपर्टी बिकने का रास्ता दिख रहा है। एक बात आपको बड़ा ध्यान रखना होगा कि इस महीने आप प्रॉपर्टी खरीद भी सकते हैं और प्रॉपर्टी बेच भी सकते हैं, दोनों का योग स्पष्ट दिख रहा है। प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो भी कार्य हैं वो इस महीने आपके निश्चित रूप से बनने वाले हैं। अच्छा, क्योंकि मंगल जो लाभेश हैं, क्षमा चाहूंगा, जो शुक्र आपकी कुंडली के लाभेश हैं, सूर्य आपके धनेश हैं। शुक्र इस महीने में गोचर करने चले जाएंगे करीब कहां, 17 तारीख को शुक्र गोचर, 12 तारीख को शुक्र चले जाएंगे फिफ्थ हाउस के अंतर्गत, और सूर्य आपके फोर्थ हाउस में जाएंगे, 17 तक तो रहेंगे ही। तो कुल मिलाकर के अगर हम स्टार्टिंग ऑफ मंथ की बात करें या मिड ऑफ मंथ की बात करें, करीब बीस, 20 तारीख तक की मैं बात करूं तो फाइनेंशियल पोजीशन आपकी बहुत शानदार रहेगी। 20 तारीख के बाद फाइनेंशियल पोजीशन थोड़ी स्टेबल होती हुई दिख रही है। प्रॉपर्टी के बारे में हम ऑलरेडी चर्चा कर ही चुके हैं। अब आगे आ जाइए। अच्छा, प्रॉपर्टी का लाभ तो बड़ा स्पष्ट दिख भी रहा है आपकी राशि के अंतर्गत। एजुकेशन को लेकर क्या कंडीशन रहने वाली है? एजुकेशन को लेकर के परिस्थिति सुधरेगी, because मंगल लग्न में आ जाएंगे, अभी तक ट्वेल्थ हाउस में गोचर कर रहे थे, मंगल आपकी राशि में आएंगे, नीचे जरूर होंगे लेकिन पंचमेश हैं, तो एजुकेशन को लेकर के पहले की अपेक्षा कंडीशन सुधरेगी। बच्चे बहुत क्रोध करेंगे, प्रेमी प्रेमिका आकर के प्यार का इजहार जरूर करेंगे, ये कंडीशन होगी। एजुकेशन से रिलेटेड विदेश यात्रा का भी योग है। प्रोफेशनल लाइफ की क्या कंडीशन होगी? तो प्रोफेशनल लाइफ में इस महीने आपको नौकरी प्राप्ति का योग है, व्यापार वृद्धि का योग है। जो नुकसान बहुत दिन से चल रहा था उस नुकसान पर इस महीने आपका कंट्रोल होने वाला है। मैरिड लाइफ उसी प्रकार चलेगी जैसा कि पहले चल रही थी। खैर, बहुत लंबी जानकारी आपको चाहिए और मैं अगर डिस्कस करना शुरू करूं तो घंटों निकल जाएगा। इतनी लंबी वीडियो आपके लिए देखना मुश्किल होगा। मैं रात को 9 बजे, दोपहर को 12 बजे इसलिए लाइव आता हूं। लाइव आप मेरे साथ फ्री में जुड़ करके बात कर सकते हैं या कर सकती हैं, या फिर कॉल अपॉइंटमेंट लेकर विस्तार से आप मेरे साथ बात कर सकते हैं। कथा के लिए आप मेरे साथ संपर्क कर ही सकते हैं। भगवान आपका जीवन सुख समृद्धियों से परिपूर्ण रखे, इसी शुभकामना के साथ जय श्री राम। बहुत धन्यवाद।